हेलो दोस्तों, नमस्कार। दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के आपको बताएंगे, जहां सबसे पहले बताएंगे बार बार मुंह की खाने के बाद भी बाज नहीं आ रहा pakistan. शहबाज शरीफ ने फिर एक बार अलापा कश्मीर राग कश्मीर के राग के साथ साथ दोस्तों POK छीनने की धमकी दी जा रही है, ऐसा शहबाज शरीफ बोलते नजर आए हैं। यानी कि POK को लेकर अब pakistan इनसिक्योरिटी फील करता नजर आ रहा है दोस्तों। यानी भारत क्या कदम उठाने वाला है दोस्तों, सबसे पहले आपको बताएंगे। वहीं बताएंगे प्रधानमंत्री मोदी जी का वो एक दांव जिसने बदल डाले मुइजू के सुर। अब दोस्तों खुद मुइजू ने इंडिया आउट को लेकर सबसे बड़ा बयान दिया है दोस्तों, पूरी दुनिया के सामने कह दिया है इंडिया आउट मेरा एजेंडा है ही नहीं। बताएंगे अचानक से कैसे मुइजू के बदल गए सुर। तो वहीं pakistan चीन के संभावित खतरे से भारत हुआ सतर्क, सेना में शामिल होंगी लंबी दूरी की क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलें। जी हां, धुआं धुआं हो जाएंगे देश के दुश्मन, निर्भय प्रलय जैसी होगी ताकत। दोस्तों बताएंगे कौन सा है वो हाइपरसोनिक मिसाइलें, तो वही बताएंगे चीन सीमा के पास भारतीय सेना को मिली जबरदस्त फायरिंग रेंज, घातक हथियारों का होगा टेस्ट। दोस्तों यानी कि एक से एक बड़ी खबर आपको बताने वाले हैं, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले देश भारत का पुरजोर समर्थन करते हैं और निरंतर भारत को आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा। बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां बार बार मुंह की खाने के बाद भी बाज नहीं आ रहा pakistan. शहबाज शरीफ ने फिर अलापा कश्मीर राग, भारत की सैन्य ताकत से घबरा गया शहबाज शरीफ। दोस्तों यूनाइटेड नेशन में लगाने लगा गुहार। बता दें pakistan ने शुक्रवार को संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक बार फिर jammu kashmir का राग अलापा। बार बार मुंह की खाने के बावजूद अपनी हरकतों से बाज नहीं आने वाला pakistan बार बार कश्मीर पर बेतुका बयान देने से बाज नहीं आ रहा है। इस बार तो यहाँ तक कह डाला कि भारत को अनुच्छेद 370 को निरस्त करने के फैसले को पलटना ही चाहिए और मुद्दे के शांतिपूर्ण समाधान के लिए उसके साथ बातचीत करनी चाहिए। दोस्तों हालांकि pakistan की इस कायराना हरकतों को देखते हुए पहले से ही अंदाजा लगाया जाता रहा था कि प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ संयुक्त राष्ट्र महासभा के उनासीवें सत्र की आम बहस में अपने संबोधन में jammu kashmir का मुद्दा उठाएंगे। शहबाज शरीफ ने 20 मिनट से अधिक के भाषण में कश्मीर के बारे में बहुत कुछ कहा। हालांकि उनकी एक भी बात हकीकत के आसपास तक नहीं थी। अपनी आदत से मजबूर pakistan ने, यानी pakistan के पीएम ने कहा कि फलस्तीन के लोगों की तरह jammu kashmir के लोगों ने भी अपनी आजादी और खुद फैसला लेने के अधिकार के लिए एक सदी तक संघर्ष किया है। अनुच्छेद 370 का जिक्र करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि स्थायी शांति सुनिश्चित करने के लिए भारत को अगस्त 2019 के फैसले को वापस लेना चाहिए। जी हां दोस्तों, इतना ही नहीं, शहबाज शरीफ ने भारत की सैन्य ताकत की ओर दुनिया का ध्यान दिलाते हुए अपनी चिंता जाहिर की। शहबाज शरीफ ने कहा कि भारत अपनी सैन्य ताकत लगातार बढ़ा रहा है और उनको डर है कि इसका इस्तेमाल pakistan के खिलाफ किया जा सकता है। यहाँ तक कि दोस्तों शहबाज शरीफ को यह भी डर सता रहा है कि POK को छीनने की कोशिश कर रहा है भारत, जबकि दोस्तों रियलिटी क्या है आप और हम अच्छे से जानते हैं। POK पर जबरदस्ती कब्जा कर रखा है pakistan ने और उसके बावजूद भी उसको यह डर है कि भारत अपना हिस्सा वापस ले लेगा। तो वहीं आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी का वो एक दांव जिसने बदल डाले मुइजू के सुर, अब कह रहे इंडिया आउट मेरा एजेंडा ही नहीं। जी हाँ, मालदीव में इंडिया आउट का नारा देकर सत्ता में आए राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू को लगता है कि सत्य का ज्ञान हो गया है। इसके साथ ही उन्हें भारत के तेजी से बढ़ रही ताकत का भी भान हो गया है। तभी तो महज एक साल में ही उनके सुर एकदम बदले हुए दिखाई दे रहे हैं। अब वे भारत की आलोचना नहीं कर रहे, बल्कि उससे पींगे बढ़ाकर बिगड़े संबंधों को सुधारने की कवायद में लगे हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के उनासीवें सम्मेलन में शामिल होने के लिए न्यूयॉर्क पहुंचे मुइजू के ये बदले सुर वहां भी दिखाई दिए। प्रिंसटन विश्वविद्यालय के कार्यक्रम ड्रीम्स लीडरशिप सीरीज में एक सवाल के जवाब में मुइजू ने अपने देश में भारत को बाहर करने यानी इंडिया आउट के किसी भी एजेंडे से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि विदेशी सेना की उपस्थिति उनके द्वीपीय देश के लिए एक गंभीर समस्या थी। जी हाँ, अब ऐसे में दोस्तों एक समय था जब राष्ट्रपति बनने से पहले मोहम्मद मुइजू और राष्ट्रपति बनने के बाद तक भारत को अकड़ दिखाने की कोशिश में लगे हुए थे, लेकिन दोस्तों अब भारत ने ऐसी आंख दिखाई, प्रधानमंत्री मोदी ने वो जो दाव चल दिया उसने मुइजू को पैरों पर लाकर खड़ा कर दिया है। दोस्तों ऐसे में अब ऐसा नहीं लग रहा कि मालदीव दोबारा कभी ऐसा ट्राई करेगा कि वो भारत के साथ दुश्मनी मोल ले। आपको क्या लगता है दोस्तों, अपनी राय देना मत भूलिएगा। लेकिन आपको बता दें कि मालदीव के पास वाकई में सैलरी देने तक के पैसे नहीं बचे हैं। दोस्तों भारत से दुश्मनी मुइजू को भारी पड़ती दिखाई दे रही है, कर्ज लेने तक के लिए मजबूर हो गया है मालदीव का मुइजू। जी हाँ, यहाँ तक कि भारत ने पिछले महीने ही 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर के कर्ज का भुगतान की मोहलत दे दी है मुइजू को, जबकि उसको पिछले महीने ही इसका भुगतान करना था। उसके बावजूद भी दोस्तों मुइजू सरकार ने कर्मचारियों को सैलरी देने के लिए बैंक ऑफ मालदीव से 800 मिलियन का कर्ज लिया है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या हालत हो गई है मालदीव की, और इसके पीछे कोई और नहीं, आप समझ सकते हैं कौन सा बड़ा देश है जिसने मुइजू को मात्र 6 से 8 महीने के अंदर ही पानी पिला दिया। वहीं आपको बता दें कि अगले ही महीने भारत के दौरे पर आने वाले हैं मुइजू। मालदीव के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ रिश्तों को मेल मिलाप के जरिए बेहतरीन करने की कोशिश में अब लगे हुए हैं। यानी कि जब हालत पतली हो गई तो अब भारत याद आ रहा है, जबकि हम पहले ही ये बात मालदीव को लेकर कहते आ रहे हैं कि भारत से पंगा मुइजू को महंगा पड़ेगा। तो वहीं आपको बता दें धुआं धुआं हो जाएंगे देश के दुश्मन, सेना में हाइपरसोनिक मिसाइलों की होगी एंट्री। दोस्तों pakistan चीन के संभावित खतरे से भारत हुआ सतर्क। भारत अब हाइपरसोनिक मिसाइलें विकसित कर रहा है। एक अधिकारी ने बताया कि सेना लंबी दूरी के रॉकेट, क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों को अपने बेड़ों में शामिल करने जा रही है। इनमें 400 किलोमीटर और 2000 किलोमीटर की रेंज वाली निर्भय मिसाइल और प्रलय जैसी बैलिस्टिक मिसाइलें शामिल हैं। भारतीय सेना की आर्टिलरी रेजिमेंट के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल ए कुमार ने कहा कि सेना लंबी दूरी के रॉकेट पर भी ध्यान दे रही है और आने वाले समय में स्वदेशी पिनाका रॉकेटों की रेंज को 300 किलोमीटर तक बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। अधिकारी ने बताया कि भारतीय सेना को प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल और निर्भय मिसाइल हासिल करने के लिए रक्षा अधिग्रहण परिषद से मंजूरी मिल गई है। एक प्रेस वार्ता में मिसाइल कार्यक्रम की जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि डीआरडीओ की तरफ से हाइपरसोनिक मिसाइलों को विकसित करने का काम जारी है। लेफ्टिनेंट जनरल कुमार ने सटीक मारक क्षमता को बढ़ावा देने के लिए हम loiter munition, swarm drone, runway independent RPS और इसी तरह की चीजें खरीद रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम खुफिया निगरानी और टोही विमान को मजबूत करने पर भी जोर दे रहे हैं। दोस्तों वाकई में इन बैलिस्टिक मिसाइलों का निर्माण चीन और pakistan की हालत ढीली कर सकता है। वहीं बता दें, इतना ही नहीं, एक और खबर है कि चीन सीमा के पास भारतीय सेना को मिल गई है जबरदस्त फायरिंग रेंज, घातक हथियारों का वहां पर होगा टेस्ट। दोस्तों, भारतीय सेना ने अरुणाचल प्रदेश में एक नई फायरिंग रेंज स्थापित की है जो सेना को होवित्जर और अन्य महत्वपूर्ण हथियारों का परीक्षण और अभ्यास करने में मदद कर रही है। सेना की रेजिमेंट ऑफ आर्टिलरी के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के अधिकारी ने बताया कि सेना को चीन के साथ उत्तरी सीमा के पास एक और फायरिंग रेंज मिलने की तैयारी है। उन्होंने कहा कि तवांग सेक्टर में एक नई फायरिंग रेंज खोली गई है जहां हम अपने होवित्जर तोपों का परीक्षण कर सकते हैं और उनकी क्षमताओं को जांच सकते हैं। ये पहली उच्च ऊंचाई वाली रेंज है और हम अन्य राज्यों में भी ऐसी और रेंज तलाशने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों, ये नई फायरिंग रेंज उस समय सामने आई है जब मई जून 2020 से चीन के साथ सीमा पर तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है। आर्टिलरी के आधुनिकीकरण योजनाओं पर बात करते हुए अधिकारी ने बताया कि भारतीय सेना की रेजिमेंट ऑफ आर्टिलरी तेजी से आधुनिक हो रही है और इसे एक निश्चित समय सीमा के भीतर पूरा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमारी आधुनिकीकरण और क्षमता विकास योजना आत्मनिर्भरता अभियान से जुड़ी है और स्वदेशीकरण के माध्यम से आधुनिकीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। ऐसे में इंडियन आर्मी को ऑल the best कहना मत भूलिएगा। आप लोग वहीं बता दें, श्रीलंका के नए राष्ट्रपति दिसानायके की पार्टी को हुआ भारत की ताकत का एहसास, दशकों पुरानी दुश्मनी भूल दोस्ती में समझी भलाई। जी हां, श्रीलंका में मार्क्सवादी नेता अनुरा कुमारा दिसानायके के देश के नौवे कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभाल लिया है। वे देश के पहले वामपंथी राष्ट्रपति हैं। इसके साथ ही कोलंबो की नई विदेश नीति को लेकर अटकलें भी लगने शुरू हो गई हैं। दिसानायके की पार्टी जनता विमुक्ति पेरमुना की भारत विरोधी पृष्ठभूमि को देखते हुए ये सवाल भी उठ रहा है कि क्या श्रीलंका एक बार फिर चीन की तरफ झुकेगा या फिर वो नई दिल्ली और बीजिंग के बीच संतुलन जारी रखेगा। वहीं बता दें, नेतन्याहू ने जैसे ही खत्म किया यूनाइटेड नेशन में अपना भाषण, आईडीएफ ने शुरू कर दिया दूसरी तरफ हिजबुल्लाह पर कहर बरपाना। जी हां, हिजबुल्लाह के मुख्यालय पर इजराइल ने बरसाई मिसाइलें, हमले में मारा गया कार्यकारी परिषद का प्रमुख। दोस्तों, इजराइल दक्षिणी लेबनान पर ताबड़तोड़ एयर स्ट्राइक कर रहा है। इजराइल लेबनान के उन रिहायशी इलाकों को भी निशाना बना रहा है जहां हिजबुल्लाह के आतंकियों ने हथियार छिपा रखे हैं। इजरायली आर्मी हिजबुल्लाह के आतंकी ठिकानों पर चुन चुन कर बम बरसा रही है, जिसमें उसके कमांडर मिट्टी में मिलते जा रहे हैं। नौ दिन से जारी जंग में इजरायली हमले में लेबनान के अब तक सात सौ लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि छब्बीस सौ लोग घायल बताए जा रहे हैं। शुक्रवार के हमले में भी पच्चीस लोगों की जानें चली गई हैं। इसमें हिजबुल्लाह के कार्यकारी परिषद के प्रमुख हाशेम सफीद्दीन की भी मौत हो गई है। इससे पहले गुरुवार को हमलों में इजरायल ने हिजबुल्लाह की ड्रोन यूनिट के कमांडर मोहम्मद सरूर को ढेर कर दिया था। इस बीच शुक्रवार देर शाम भारतीय समय के अनुसार इजरायल ने लेबनान की राजधानी बेरूत में एक के बाद एक कई स्ट्राइक कर दी दोस्तों। और ये स्ट्राइक तब क्या है जब दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशन में नेतन्याहू ने अपना भाषण खत्म ही किया था। जी हाँ, इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कल 27 सितंबर को संयुक्त राष्ट्र महासभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने संयुक्त राष्ट्र को बताया कि लेबनानी सशस्त्र समूह के खिलाफ उनका अभियान जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि इस साल मैं यहाँ नहीं आना चाहता था, मेरा देश अपना अस्तित्व बचाने के लिए युद्ध लड़ रहा है, लेकिन जब मैंने कई वक्ताओं द्वारा इस मंच से मेरे देश पर लगाए गए झूठे आरोप और उसकी बदनामी को सुना तो मैंने यहाँ आने से अपने आप को सच्चाई को सामने लाने से रोक नहीं पाया। उन्होंने जोर देकर कहा कि इजराइल शांति चाहता है, लेकिन ईरान के बारे में कहा यदि आप हम पर हमला करेंगे तो आप पर हम हमला करेंगे। उन्होंने एक बार फिर क्षेत्र की कई समस्याओं के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया। दोस्तों, उन्होंने क्लियर कह दिया कि ईरान में ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर हम नहीं पहुंच सकते। ईरान के इजराइल पर हमलों की अटकलों को लेकर उन्होंने कहा कि मैं तेहरान में बैठे तानाशाहों से कह देना चाहता हूं कि ईरान की धरती पर ऐसा कोई कोना नहीं है जहां हम पहुंच नहीं सकते। अगर हम पर हमला किया तो उसका बहुत बुरा परिणाम भुगतना पड़ेगा। दोस्तों, वहीं आपको बता दें, पुतिन को उकसाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा नाटो। रूसी सीमा के पास बनाएगा कमांडर सेंटर। दोस्तों, यूक्रेन रशिया जंग के बीच नाटो की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है। ये सैन्य संगठन हाल ही में शामिल हुए देश फिनलैंड की रूसी सीमा के पास 2025 तक नया कमांड सेंटर बनाने की तैयारी में है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फिनलैंड के रक्षा मंत्री ने बताया कि नाटो की multi corps land component command नामक नई यूनिट का एक कमांडिंग सेंटर हमारी उत्तरी सीमा के पास स्थापित किया जाएगा। यहाँ से नाटो की सेनाएं हमारी सेना के साथ मिलकर काम करेंगी। ये उत्तरी यूरोप में किसी भी प्रकार के सैन्य संघर्ष को रोकने का काम करेगी। रूस का यूक्रेन पर हमला करने का एक बड़ा कारण उसके नाटो में शामिल होने की कोशिशों को भी माना जाता है। रूस ने जब यूक्रेन पर हमला किया तो पड़ोसी देश फिनलैंड अपने क्षेत्र की रक्षा और भविष्य में किसी भी प्रकार के संघर्ष से बचने की कोशिश में 2023 में नाटो में शामिल हो गया था। वहीं बता दें, चीन ताइवान तकरार के बीच तीसरे की एंट्री, जापान ने 80 साल बाद उठाया बड़ा कदम, बढ़ी ड्रैगन की टेंशन। दोस्तों, चीन ताइवान विवाद में अब जापान की भी एंट्री हो गई है। हाल ही में जापानी युद्धपोत साजनामी ने पहली बार विवादित क्षेत्र ताइवान जल डमरू मध्य में प्रवेश किया है, जिससे नई टेंशन बढ़ गई है। जापान का कहना है कि यह कदम अंतर्राष्ट्रीय जल सीमाओं में अपने नौसेना के अधिकारों को सुदृढ़ करने के लिए उठाया गया है। द्वितीय विश्व युद्ध यानी 1944 के बाद ये पहली बार है जब जापानी युद्धपोत ने ताइवान जल डमरू मध्य में कदम रखा है। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक गुरुवार को पूर्व चीन सागर से साजानामी युद्धपोत ताइवान जल डमरू मध्य में प्रवेश कर गया। 180 किलोमीटर लंबे इस जल डमरू मध्य में पिछले बुधवार को ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के सैन्य जलपोत भी देखे गए थे। ध्यान देने वाली बात यह है कि इन तीनों देशों को अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में अमेरिका के करीबी और चीन विरोधी के रूप में जाना जाता है। पिछले सप्ताह एक चीनी विमान वाहक और दो अन्य युद्धपोतों ने ताइवान के निकट जापान के जल क्षेत्र में प्रवेश किया था। इससे पहले अगस्त में चीनी वायुसेना का एक निगरानी विमान जापान के एयर स्पेस में घुस आया था। वहीं बता दें, बेल्जियम के प्रधानमंत्री ने पोप फ्रांसिस के सामने ही उनकी कड़ी आलोचना कर दी। किस बात से है वो नाराज, बता दें ईसाई धर्म के सबसे बड़े धर्मगुरु पोप फ्रांसिस इन दिनों बेल्जियम दौरे पर हैं। इसको लेकर पूरे बेल्जियम में उत्साह का माहौल है। हालांकि बेल्जियम के प्रधानमंत्री ने पोप फ्रांसिस के उद्घाटन समारोह में ही कुछ ऐसा कर दिया जिसने पूरे ईसाई जगत को हैरान कर दिया है। दरअसल बेल्जियम के प्रधानमंत्री ने कैथोलिक चर्च के यौन शोषण मामलों को लेकर पोप फ्रांसिस के सामने ही उनकी कड़ी आलोचना कर डाली। बेल्जियम पीएम ने पोप फ्रांसिस से यौन शोषण मामलों में सख्त कदम उठाने की मांग की है। बेल्जियम के प्रधानमंत्री ने कैथोलिक चर्च में पादरी द्वारा यौन शोषण करने और उसे छिपाने के लिए पोप फ्रांसिस की कड़ी आलोचना कर दी। दोस्तों वहीं बता दें, पूर्व अग्निवीरों के लिए आ गई है अच्छी खबर। ब्रह्मोस बनाने वाली कंपनी 50% पदों पर देगी रिजर्वेशन आरक्षण। जी हां, पूर्व अग्निवीरों के लिए एक बड़ी खुशखबरी आई है। सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल बनाने वाले ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड ने कंपनी अब पूर्व अग्निवीरों के लिए पद आरक्षित करेगी। कंपनी तकनीकी, प्रशासनिक और सुरक्षा समेत अन्य ब्रांच में पूर्व अग्निवीरों को नौकरियां देगी। ब्रह्मोस एरोस्पेस भारत और रशिया का जॉइंट वेंचर है। ब्रह्मोस एरोस्पेस अलग अलग फील्ड्स में अग्निवीरों के लिए पदों को आरक्षित करने की घोषणा करने वाली डिफेंस सेक्टर की पहली कंपनी है। कंपनी ने कह दिया है कि तकनीकी और सामान्य प्रशासन में कम से कम पंद्रह प्रतिशत पद अग्निवीरों के लिए आरक्षित होंगे। जी हाँ, तो वहीं बता दें, pakistan जाने से पहले जाकिर नाइक का बड़ा बयान, कह दिया मोदी से बहुत फायदा हुआ है, अल्लाह ताला की ये प्लानिंग है। दरअसल क्यों ऐसा कहा जाकिर नाइक ने? बता दें, pakistan की धरती पर कदम रखने से पहले भड़काऊ भाषण देने वाले इस्लामिक उपदेशक जाकिर नाइक ने कई नई बातें बताई हैं। एक पाकिस्तानी यूट्यूबर को दिए इंटरव्यू में उसने कहा कि पहले मैं pakistan जाता तो भारत के लोग इल्जाम लगा देते कि मैं आईएसआई से मिला हुआ हूं, बाकी मैं pakistan से मोहब्बत करता हूं। उसने बताया कि दुनिया में सबसे ज्यादा किसी राजदूत से मिला हूं तो वो पाकिस्तानी एम्बेसडर ही है। सऊदी हो, यूएई हो, हर जगह पाकिस्तानी दूत से मुलाकात हो जाती है। आगे विवादित मुस्लिम उपदेशक ने कहा, एक बात यह है कि मोदी से बहुत फायदा भी हुआ, अल्लाह ताला की ये प्लानिंग है, जो लोग इस्लाम के दुश्मन हैं उनसे भी बहुत से अच्छे से काम करवा लेता है। PM Modi को मशविरा देने के सवाल पर जाकिर ने कहा कि दस साल तो बहुत अच्छा रहा, लेकिन इस बार उनकी पॉपुलैरिटी बहुत कम हो गई है। बहरहाल दोस्तों, pakistan आने से पहले जाकिर नाइक जितना ज्यादा हो सके भारत के खिलाफ जहर उगलता नजर आ रहा है, खास करके PM Modi को लेकर। तो वहीं दोस्तों आपका क्या जवाब होगा इस पर बताना मत भूलेगा। साथ ही बता दें, अमेरिकी न्याय विभाग ने बहुत बड़ा खुलासा किया है कि ईरानी गुर्गों पर ट्रंप के राष्ट्रपति अभियान को हैक करने का है आरोप। जी हां, अमेरिका के न्याय विभाग ने शुक्रवार को डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति अभियान को हैक करने और मीडिया संगठनों की चोरी की गई जानकारी प्रसारित करने के संदेह में तीन ईरानी गुर्गों के खिलाफ आपराधिक आरोप लगाए गए हैं। मामले में न्याय विभाग ने कहा कि तीनों आरोपी हैकर ईरान के अर्धसैनिक बल रिवॉल्यूशनरी गार्ड में कार्यरत थे और उनके अभियान में सरकारी अधिकारियों, मीडिया के सदस्यों और गैर सरकारी संगठनों समेत कई तरह के लोगों को निशाना बनाया गया था। वहीं बता दें, दूसरों के लिए चाहता था सिर तन से जुदा, अब जिन्ना लैंड में जहर उगलने वाला मौलाना अपनी ही जान की भीख मांगता नजर आ रहा है। दोस्तों, pakistan दुनिया का वो मुल्क है जो मजहब के आधार पर कट्टरता के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। दरअसल सरहद पार ऐसे मौलानाओं की एक लंबी जमात है जो पूरे मुल्क में मजहब के नाम पर नफरत और उन्माद की फैक्ट्री चलाते हैं। इस निंदा के नाम पर लोगों की हत्या करना, फतवा जारी करना, ये सब जिन्ना लैंड में बेहद आम बात है, कॉमन सी चीज है। लेकिन अब pakistan के एक ऐसे ही मौलाना के खिलाफ वहां के मस्जिदों से फतवा जारी किया गया है। क्या है pakistan में मौलाना का सिर तन से जुदा का पूरा माजरा? बता दे, pakistan के कट्टरपंथी स्कूलों में जिस किताब की सर्कुलेशन सबसे ज्यादा होती है, तारिक मसूद नाम का ये मौलाना उस किताब का लीड राइटर है। लेकिन इस्लाम की तौहीन पर सजाए मौत की वकालत करने वाला ये मौलाना अब जिन्ना लैंड में अपनी ही जान की भीख मांगता नजर आ रहा है। दोस्तों, pakistan की गलियों में तारिक मसूद के नाम से ऐसे कई पोस्टर चस्पा है, हर मस्जिद में ऐसे ही फतवे जारी हो रहे हैं। इस मौलाना पर आरोप इस निंदा का है, इस्लाम और कुरान की तौहीन का, और डिमांड ये है कि जल्द से जल्द इस मौलाना का सिर तन से जुदा कर दिया जाए। जी हाँ, डेफिनेटली दोस्तों, इस मौलाना को आपने कहीं ना कहीं भारत के खिलाफ जहर उगलते हुए भी देखा ही होगा। तो वहीं आपको बता दें, अरुणाचल में चोटी को दलाई लामा का नाम देने पर बौखला गया चाइना, कहने लगा ये हमारा इलाका। दरअसल चीन ने एक बार फिर अरुणाचल प्रदेश पर अधिकार जमाने की कोशिश की है। भारतीय पर्वतारोहियों ने अरुणाचल प्रदेश के एक पर्वत का नाम छठे दलाई लामा के नाम पर रखा तो चीन आग बबूला हो उठा। चीन ने इस फैसले पर नाराजगी जता दी। दोस्तों, National Institute of Mountaineering and Adventure Sports बोले तो निमास की एक टीम ने अरुणाचल प्रदेश में बीस हजार नौ सौ बयालीस फीट ऊंची एक अनाम चोटी पर चढ़ाई की थी और इसे छठे दलाई लामा तसांग यांग गयातसो के नाम पर रखने का फैसला लिया। निमास रक्षा मंत्रालय के अधीन का काम करता है। रक्षा मंत्रालय के एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि छठे दलाई लामा के नाम पर पहाड़ी का नाम रखना उनकी अमर बुद्धिमत्ता और मोनपा समुदाय के प्रति उनके गहरे योगदान को सम्मानित करने के लिए है। जी हाँ, ऐसे में चाइना ने कहा, मुझे कहना चाहिए कि जंगनान यानी भारत का अरुणाचल प्रदेश चीनी क्षेत्र है और भारत के लिए चीनी क्षेत्र में अरुणाचल प्रदेश स्थापित करना अवैध है। वहीं भारत लगातार चीन के दावों को निराधार बताता आया है। दोस्तों, भारत ने कई बार साफ लफ्जों में कह दिया है कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग था, है और आगे भी रहेगा। जी हाँ दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय, क्या जवाब होगा चाइना को बताइएगा जरूर। वहीं बता दें, फ्रांस के बाद ब्रिटेन ने यूएनजीए के मंच से भारत को सुरक्षा परिषद में अस्थायी सीट की वकालत कर दी। दोस्तों, भारत को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में परमानेंट सीट देने की वकालत दुनिया के कई देश कर रहे हैं। अब इस सूची में ब्रिटेन का भी नाम ऐड हो गया है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर ने गुरुवार को भारत को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सीट देने के लिए अपना समर्थन दिया। संयुक्त राष्ट्र महासभा के उनासीवें सत्र को संबोधित करते हुए ब्रिटिश प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में बदलाव जरूरी है। जी हाँ, वही बता दें, भारत बांग्लादेश वीजा सेवाओं में बड़ा बदलाव, किन लोगों को मिलेगी मंजूरी। दरअसल भारत और बांग्लादेश के बीच वीजा सेवाएं हाल ही में अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दी गई हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ स्पेशल क्लास के वीजा आवेदनों की समीक्षा जारी है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अगस्त 2024 में 400 से अधिक बांग्लादेशी वीजा आवेदनों की समीक्षा की है, जिसमें खासकर उन आवेदकों पर ध्यान दिया गया जिनके मामले स्पेशल जांच की श्रेणी में आते हैं। बांग्लादेश में भारतीय वीजा सेंटर अब केवल छात्रों और तत्काल चिकित्सा उद्देश्यों के लिए सीमित संख्या में वीजा आवेदनों पर काम कर रही है। इनमें पूर्व रेफरल चेक यानी पीआरसी के अंतर्गत आने वाले आवेदनों की डिटेल जांच होती है, जिसमें सुरक्षा और खुफिया एजेंसियां आवेदक की बैकग्राउंड की जांच करती हैं। तो वहीं आपको बता दें, दुर्गा पूजा मनाई तो अच्छा नहीं होगा। बांग्लादेश में हिंदुओं को सरेआम धमकी मिलती दिखाई दे रही है। ये चेतावनी कट्टरपंथी इस्लामी गुटों की ओर से आई है, जिसमें इंसाफ किम करी छात्र और आम जनता भी शामिल है। वहीं बता दें, कनाडा में कनिष्क बॉम्बिंग के तीसरी जांच की उठी मांग, खालिस्तान आतंकियों को क्लीन चिट देने की कोशिश। दोस्तों, कनाडा में कनिष्क बॉम्बिंग से जुड़ी एक नई जांच को फिर से खोलने की कोशिश की जा रही है। खालिस्तान समर्थक आतंकियों की ओर से 23 जून उन्नीस सौ पिचासी को एयर इंडिया फ्लाइट एक सौ बयासी में धमाका किया गया था। आतंकियों के हमले में तीन सौ उनतीस लोगों की मौत हुई थी, लेकिन अब एक नई जांच की मांग खालिस्तान आतंकवादियों को पाक साफ बताने के लिए की जा रही है। इसको लेकर कनाडा में जस्टिन ट्रूडो की पार्टी के हिंदू सांसद अपनी ही पार्टी पर भड़क उठे हैं। उन्होंने कहा कि पहले दो जांच हो चुकी है जो खालिस्तान आतंकियों को इसके लिए दोषी मानती है। अब संसद पोर्टल पर एक नई जांच की मांग की गई है जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी को बहुत ही अधिक मात्रा में बढ़ावा देती दिखाई दे रही है। दोस्तों, वही बता दें, जैसे मस्जिदों के होते हैं वैसे ही मंदिरों के लिए कानून लाएंगे चंद्रबाबू नायडू। जगनमोहन रेड्डी के धर्म पर उठा दिए सवाल। दरअसल आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने वाईएसआर कांग्रेस के अध्यक्ष मोहन रेड्डी पर पलटवार करते हुए कहा कि उनकी सरकार ने तिरुमाला की उनकी यात्रा में बाधा नहीं डाली। नायडू ने कहा कि वे झूठ फैला रहे हैं। उन्होंने कहा कि जगन को मंदिर की यात्रा रोकने के लिए कोई नोटिस नहीं दिया गया। उन्होंने कहा कि क्या किसी ने आपको जाने से रोका? अगर आपके पास कोई नोटिस है तो उसे मीडिया को दिखाएं, आप झूठ क्यों फैला रहे हैं? इसके अलावा नायडू ने जगन मोहन रेड्डी से उनके धर्म को लेकर भी सवाल पूछ दिए। साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरह से मस्जिदों के प्रमुख उसी धर्म के होते हैं, वैसे ही हिंदू मंदिरों के प्रमुख भी हिंदू धर्म से होंगे और इसको लेकर कानून लाने की तैयारी है। दोस्तों, क्या सही फैसला लेने वाले हैं चंद्रबाबू नायडू? क्या लगता है आपको, बताइएगा जरूर। तो वहीं आपको बता दें, हरियाणा चुनाव को लेकर बड़ी खबर, रेवड़ी में गरजे amit shah जी, कहा देश से खत्म नहीं होने देंगे आरक्षण। जी हाँ, केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी ने हरियाणा के रे-, रेवाड़ी में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि हरियाणा की भूमि बलिदान, वीरता, अध्यात्म, शक्ति और समृद्धि की भूमि है। उन्होंने अपने बयान में यह भी स्पष्ट किया है कि सरकार देश से आरक्षण को खत्म नहीं होने देगी और उन्होंने हरियाणा की जनता से अपील की है कि वे आगामी चुनाव में भाजपा को समर्थन दें। amit shah ने कहा कि यह हरियाणा की भूमि बलिदान व वीरता की भूमि है। यह हरियाणा की भूमि ज्ञान, अध्यात्म और गीता की भूमि है। यह हरियाणा की भूमि शक्ति और समृद्धि की भूमि है। आज देश की सीमाएं सुरक्षित हैं, jammu kashmir सुरक्षित है तो इसमें हरियाणा के जवानों का बलिदान, वीरता और शौर्य शामिल है। वहीं बता दें, चार्जशीट में ईडी ने बड़ा दावा किया लालू और उनके परिवार को लेकर कि लालू का परिवार ने रेलवे में नौकरियों के बदले जमीन के जरिए अवैध फायदा उठाया था। जी हाँ, जमीनों के बदले रेलवे में नौकरी घोटाले में ईडी ने आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद और उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ राउज एवेन्यू कोर्ट में विशेष जज विशाल गोगने की अदालत में चार्जशीट दाखिल किया। इसमें ईडी ने लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार पर भारतीय रेलवे में नियुक्तियों के बदले में रिश्वत के तौर पर जमीनें लेने का आरोप लगाया है। मामले की सुनवाई कर रहे विशेष न्यायाधीश विशाल गोगले ने लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव को भी तलब किया था। वहीं बता दें, ये थे की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा। मिलता अगली खबर में दोस्तों, और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों में, भाइयों में, साथियों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर यानी एक्स पर। मिलता अगली खबर में।